Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक है third party daily update. तो चलिए आज हम टाइम को वेस्ट न करते हुए देखने की कोशिश करेंगे कि third party daily update में क्या निकल के आता है, क्या है आपके पार्टनर की फीलिंग्स, क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर third party रिलेशनशिप में रहते हुए आपके पार्टनर का दिल और दिमाग क्या फील कर रहा है, क्या फीलिंग्स है, आजकल वो क्या फील करते हैं, और डियर यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, वो हमें क्या बताना चाहता है। अगर ये वीडियो आपके सामने आ रहा है तो यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस देना चाहते हैं, कुछ ना कुछ बताना चाहते हैं। अगर आप अपने रिश्ते को हील कराना चाहते हैं, आपके रिलेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही है, जिस भी तरह की प्रॉब्लम है, third party रिमूव कराना चाहते हैं या अपने रिश्ते को हील कराना चाहते हैं, तो अपने नेम का फर्स्ट इमेजेस आप यहाँ पर सेंड कर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। ओके डियर, तो चलिए देखते हैं कि क्या निकल के आता है third party daily update में, क्या निकल के आता है। ओके, क्या निकल के आता है। डियर, बहुत सारे लोग मेरे साथ व्हाट्सएप पे कनेक्ट हैं और मैं जानती हूं कि आप लोगों की बहुत सारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुई है कनाडा से, कर्नाटका से और डियर यहाँ पर मुंबई, दिल्ली और लंदन, बहुत सारी जगह से, कुवैत से, है ना, अमेरिका से, बहुत सारी जगह से लोग यहाँ पर कनेक्ट हैं और बहुत सारे लोगों का काम बना भी है। तो उन लोगों के जो काम बने हैं उसका जो शेयर है वो उन्हीं के ऊपर जाता है, क्योंकि मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं सिर्फ थर्टी परसेंट करती हूँ, सेवेंटी परसेंट आपको करना होता है, ठीक है। तो इसी के बेस पर आप लोग कहीं ना कहीं अपने पार्टनर को अपनी जिंदगी में वापस ला पाए हो, ये चीजें दिखी है। चलिए देखते हैं कि यहाँ पर third party daily update में क्या निकल के आता है। ओके, प्लीज यूनिवर्स गाइड करें क्या निकल के आ रहा है third party और आपके पार्टनर के बीच में, और आपके लिए क्या फीलिंग्स है उनकी, क्या चल रहा है, क्या इमोशंस है, वो चीजें हम देखने की कोशिश करेंगे। फोर ऑफ पेंटिकल्स भी आया है डियर, यहाँ पर फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। आप कार्ड्स को देख के अंदाजा लगा सकते हैं। फोर ऑफ सोर्ड्स है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स है डियर, यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स आया है। The star, oh my god, star का कार्ड भी आया है हमारे पास में। द एम्प्रेस आई है। नेक्स्ट कार्ड जो है वो है पेज ऑफ कप्स की एनर्जी, पेज ऑफ कप्स है डियर, यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, पेज ऑफ कप्स है, सिक्स ऑफ कप्स है, डेविल है। बहुत टॉक्सिक रिलेशन रहा है third party के साथ में, पैसों पे बहुत काम किया है आपके पार्टनर ने, वो चीज दिखाई दे रही है। third party के लिए बहुत कुछ कर चुके हैं, third party ने बहुत ज्यादा आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करा है। third party और आपके पार्टनर का रिलेशनशिप जो है वो बहुत डिस्टर्ब चल रहा है। देखिए बहुत ज्यादा डिस्टर्ब चल रहा है क्योंकि दोनों के बीच में बहुत ज्यादा फाइट चल रही है, बहुत ज्यादा दिक्कत चल रही है। और यहाँ पर देखिए कि पैसों को लेकर बहुत ज्यादा सोचा जा रहा है, पैसों के ऊपर वर्क किया जा रहा है, पैसा बहुत मायने रखा जा रहा है third party और आपके पार्टनर के बीच में। कहीं ना कहीं पैसों को लेकर third party और आपके पार्टनर जो हैं बहुत कुछ सोच रहे हैं, बहुत सारी चीजों पे वर्क किया जा रहा है, फाइनेंशियली ग्रोथ चाह रहे हैं। बहुत सारी चीजें यहाँ पर निकल के आई है कि आपके पार्टनर और third party का जो रिश्ता है उसमें पैसों को लेके बहुत खींचातानी चल रही है। ओके डियर, तो यहाँ पर एक लास्ट कार्ड जो बॉटम से आया है वो है टावर। और डियर यहाँ पर दूसरी एनर्जी आई है फाइव ऑफ कप्स। ओके, तो सारे कार्ड्स हमारे पास आ चुके हैं। बात करी जाए यहाँ पर साइन की, तो डियर यहाँ पर कैप्रिकॉन जो है वो हैवी दिखाई दे रहा है। उसके बाद में यहाँ पर जो साइन आया है वो सबसे ज्यादा आया है टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन, ठीक है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन है। उसके बाद में यहाँ पर सोर्ड्स की एनर्जी आई है, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस है, एरीज लियो सेजिटेरियस है। तो ये साइन यहाँ पर आए हैं और कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस भी है हमारे पास में। ओके, तो ऑलमोस्ट हमारे पास में सारे जोडियक साइन आए हुए हैं। बात करी जाए डियर कि यहाँ पर क्या चल रहा है third party daily update में, तो डियर यहाँ दिखाई दे रहा है कि third party को पार्टनर से कोई लगाव नहीं है। आप कार्ड को देखकर समझ जाएंगे कि third party और पार्टनर के बीच में अगर लगाव होता तो यहाँ पर जो एनर्जी आनी चाहिए थी, ये कार्ड तो सिर्फ आपकी एनर्जी को बता रहा है। जो आपके पार्टनर आपके साथ में रियूनियन चाहते हैं वो चीज यहाँ पे निकल के आई है। बाकी तो यहाँ पर सारे कार्ड्स ये बता रहे हैं कि ये third party जो है, इस third party को आपके पार्टनर से कोई लगाव नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं है इस third party को आपके पार्टनर में। डियर, third party पैसों को लेकर पार्टनर की जिंदगी में बैठी हुई है। अगर आप सोच रहे हैं कि third party की कोई नीड है, third party की कोई चीजें ऐसी हैं जो कहीं ना कहीं third party पार्टनर को फंसा के रखी, तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हो, क्योंकि third party सिर्फ अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए आपके पार्टनर को मोहरा बना के बैठी हुई है। third party पैसों को लेकर पार्टनर की जिंदगी में कब्जा करके बैठी हुई है। third party मटेरियलिस्टिक है डियर। इसकी एक चीज ये दिखाई दे रही है कि ये third party खुद को ज्यादा इंपॉर्टेंस देती है, खुद को ज्यादा कहीं ना कहीं संभालने की कोशिश करती है, पैसे को इंपॉर्टेंस देती है। तो third party के लिए दो तीन चीजें जो हैं वो बहुत मायने रखती है। बाकी इस third party को कुछ नहीं चाहिए, किसी से कोई मतलब नहीं कि third party को कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कोई मतलब नहीं है। देखिए पैसों को इंपॉर्टेंस देती आई है ये third party. पैसा इसको बहुत प्यारा है, पैसे के लिए ही, फाइनेंस के लिए ही इसने आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं उलझा के रखा है अपनी जिंदगी में, कहीं ना कहीं उलझा के रखी हुई है। वजह दोनों तरफ से हो सकती है, चाहे जरूरत आपके पार्टनर की हो या third party की हो, पर उलझा के तो रखा है third party ने।
third party पार्टनर के पैसों पर ऐश करती आई है, कहीं ना कहीं इंजॉय करती आई है। third party छोटी से छोटी चीजों के लिए पार्टनर के पैसे को बहुत ज्यादा बर्बाद करती है, इतना ज्यादा उनके पैसों का यूज कर चुकी है ये third party कि आपके पार्टनर जो है फाइनेंशियली बहुत ज्यादा लॉस में जा चुके हैं। ये चीज यहाँ पर निकल के आ रही है। पार्टनर से फाइनेंस चाहती है third party, खुद के डिजायर पूरा करना चाहती है, खुद की कुछ डिमांड पूरा करना चाहती है third party. वो चीज यहाँ पे निकल के आई है कि third party जो है जरूरत जरूरत पर आपके पार्टनर से बहुत ज्यादा रकम ले चुकी है, बहुत सारा पैसा ले चुकी है, फिर भी इसने आपके पार्टनर को नहीं बख्शा है। ये आपके पार्टनर से बहुत सारी चीजें ले रही है, पार्टनर के सभी चीजों पर कब्जा कर चुकी है third party. मान लीजिए इनका बिजनेस है, इनकी कोई प्रॉपर्टी है, इनकी कोई खेती है या फिर कुछ भी है, बिजनेस में, होटल, जो भी कुछ है, तो वो third party सब कुछ हड़प चुकी है, उस पर कब्जा करके बैठी है। third party पैसों को देखकर डेरा डालती है। कहीं ना कहीं third party की एक आदत नजर आ रही है कि third party जो है आपके पार्टनर की जिंदगी में इसलिए बैठी हुई है, क्यों? क्योंकि उसे पता है कि पार्टनर के पास बहुत पैसा है, बहुत ज्यादा। जहां ज्यादा पैसा दिखता है वहीं की होके रह जाती है ये third party. third party बहुत दल बदलू है, बिन पेंदे की लोटी है ये third party. कहीं ना कहीं अपना उल्लू सीधा करना है तो ये किसी को भी अपनी तरफ खींच लेती है, वो चीज दिखाई दे रही है। third party फाइनेंस को इम्पोर्टेंस देती है, बहुत ज्यादा इसके लिए पैसा मायने रखता है डियर। और देखिए पार्टनर को लगता है कि third party के साथ वो जिंदगी लाइफ बिता सकते थे, तो थे मैं बोला मैंने क्यों? क्योंकि आपके पार्टनर पास्ट में जब इस third party की तरफ गए थे, पास्ट में जब इन्होंने third party के साथ में रिलेशन बनाया, दूसरों को कहते फिर रहे थे कि third party जो है उनको ये बहुत पसंद है, आपके पार्टनर ने दूसरों से भी यही कहा है कि third party जो है इनके लिए बहुत मायने रखती है, इनकी जिंदगी है, इनकी लाइफ है, इनकी गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, ये सब कहते फिरे हैं आपके पार्टनर। तो पार्टनर को लगता है कि third party के साथ वो जिंदगी लाइफ अच्छी जी पाएंगे, बिता पाएंगे, बहुत कुछ कर चुके हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर तो यूं समझ लीजिए कुर्बान हो गए थे इस third party पर, इसकी खूबसूरती पर, इसकी बातों ने आपके पार्टनर को रिझा लिया था। लेकिन कहते हैं ना कि चीजें जो है थोड़े समय के लिए होती है। पार्टनर को लगता है कि ये लॉयल है third party, पार्टनर को लगता है कि ये third party जो है उनकी हर एक इच्छा को पूरा कर देगी, है ना, third party उनको समझेगी, ये चीजें मुझे दिखाई दे रही है। और third party तो डियर ये दिखाई दे रहा है कि third party तो पार्टनर को इसीलिए चुना कि भाई आपके जो पार्टनर हैं इस third party के सारे डिजायर, सारे सपने जो है वो पूरे करेंगे। third party पार्टनर को बर्बाद करना चाहती है, third party पार्टनर की जिंदगी को तबाह करना चाहती है, फायदा उठा रही है ये third party. third party जो है वो पार्टनर के पैसों को बहुत ज़्यादा यूज़ कर चुकी है, बहुत ज़्यादा मिसयूज़ कर रही है। यूज़ क्या कर रही है? मिसयूज़ कर रही है। एक तरह से ऐसा समझ लीजिए कि पार्टनर के पैसे को बर्बाद कर रही है, पानी की तरह पार्टनर का पैसा बहा रही है। ये third party लॉस करना चाहती है पार्टनर से, कहीं ना कहीं ऐसा चाहती है कि ये पार्टनर किसी और को पैसा नहीं दे, सिर्फ आपके पार्टनर जो है इस third party पे खर्चा करें, third party को ही अपनी जिंदगी में रखें, उसके बारे में ही सोचें। बस इस चीज के लिए ये third party जो है आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं परेशान करती रहती है। देखिए ये third party पार्टनर के पीछे पड़ी हुई है, बहुत ज्यादा इसने डेरा डाल के रखा है। पार्टनर यहाँ जगलिंग कर रहे हैं, पार्टनर यहाँ अपने आप में बहुत ज्यादा परेशान है, बहुत ज्यादा जगलिंग कर रहे हैं। पार्टनर एक तरफ नहीं डिसीजन ले पा रहे हैं, मतलब कि ऐसा दिखाई दे रहा है पार्टनर दोनों तरफ कदम लगा के रखे हुए हैं, कभी तो वो इधर भी बैलेंस करना चाहते हैं, कभी तो वो उधर भी बैलेंस करना चाहते हैं। तो पार्टनर की बातें अच्छी नहीं लग रही है, पार्टनर कोई डिसीजन नहीं लेना चाहते हैं, ये चीज दिखाई दे रही है। third party को चाहिए तो बस पार्टनर के साथ मजा करना है, पार्टनर के साथ एंजॉय करना है, अय्याशी करना है। एक तरह से कहा जाए तो third party जो है पार्टनर के साथ में बहुत ज्यादा एंजॉय कर रही है। इसे पर्सन चाहिए तो चाहिए ही चाहिए, ये नहीं देख रही कि पार्टनर की जिंदगी में क्या चल रहा है, पार्टनर क्यों परेशान है। इस third party को कोई फर्क नहीं पड़ता, third party को सिर्फ अपने डिजायर पूरे करने, सिर्फ अपने सपने पूरे करने, वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। third party से आपके पार्टनर का ऐसा दिख रहा है कि फाइट चल रही है। देखिए पार्टनर जो है ना, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि डियर पार्टनर जो है नाराज भी हो जाते हैं। जैसे ही पार्टनर नाराज होते हैं या फिर उनके दिल में दिमाग में आप चलते हो तो पार्टनर बहुत ज्यादा आपको मिस करने लगते हैं, आपके बारे में सोचने लगते हैं या third party से दूरी बनाने की कोशिश करते हैं। तो डियर क्या होता है कि वो पार्टनर को उल्लू बनाने लगती है, वो पार्टनर को कहीं ना कहीं बेवकूफ समझने लगती है और वापस बुला लेती है। कुछ ना कुछ बहाना मार के कहीं ना कहीं बीमारी का बहाना करती है, कहीं ना कहीं कोई दिक्कत हो गई है, कोई सामान चाहिए, तो उस तरह से ये third party जो है पार्टनर को डिस्टर्ब करती रहती है। चाहे तो ये third party बहुत कुछ खुद कर सकती है, पर ये third party आपके पार्टनर को डिस्टर्ब करती रहती है कि पार्टनर वहां पे हाजिरी लगाते रहें। मुझे चीजें चाहिए, मुझे पैसा चाहिए, मुझे रुपया चाहिए, ये चीजें third party बोलती रहती है। ये third party लोगों से हमदर्दी बटोरती रहती है, लोगों के सामने ऐसा दिखाएगी कि इसको लोग बाग हमदर्दी देते रहें, तो वो चीज दिखाई दे रही है। परेशान हूं मैं, ऐसा बताती रहती है ये third party. third party ने पार्टनर से वादा ले रखा है, हो सकता है कोई प्रॉमिस करवा के रखा है इस third party ने। third party बोलती है कि तुम मेरे लिए सबको छोड़ दो। कहीं ना कहीं third party ने पार्टनर पे बहुत ज्यादा प्रेशर डाला है, बहुत ज्यादा बर्डन दिया है उनको कि भाई तुम मेरे पास रह सकते हो, तुम सबको छोड़ के आ जाओ, मुझे किसी की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ तुम मुझे चाहो, सिर्फ तुम मुझे प्यार करो, है ना। फैमिली को छोड़ दो, गर्लफ्रेंड को छोड़ दो, अपने हस्बैंड वाइफ हैं तो उनको छोड़ दो, बस मेरे पास चले आओ, ऐसा चाह रही है ये third party. मुझे नहीं छोड़ सकते तुम, चाहे कुछ भी हो जाए, है ना। मुझे छोड़ने के बारे में अगर सोचोगे तो मैं तुम्हारा बहुत बुरा कर दूंगी, मैं तुम्हारे को ऐसी जगह पे खड़ा कर दूंगी कि तुम्हें कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा। बहुत ज्यादा धमकियां भी दे रही है ये third party, और धमकियों के साथ साथ third party ने किया भी है। पार्टनर फंसे हुए हैं और ये दिखाई दे रहा है कि third party पर पैसा निछावर करके बैठे हैं आपके पार्टनर। बहुत सारा पैसा इन्होंने third party के ऊपर निछावर कर दिया। third party खूब ऐश कर रही है, खूब इंजॉय कर रही है। पार्टनर लॉस में जा रहे हैं, पार्टनर जो है बहुत ज्यादा लॉस में जा रहे हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि पार्टनर की एनर्जी जो है बहुत ज्यादा दिक्कतों से गुजर रही है, बहुत ज्यादा तकलीफ से गुजर रही है। आपके पार्टनर और third party के बीच में सिचुएशन बहुत खराब है, बहुत ही ज्यादा। देखिए third party जो है ना वो पार्टनर के माइंड को कहीं ना कहीं कंट्रोल करके रखी, कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करके रखी है इस third party ने, वो चीज दिखाई दे रही है। पार्टनर कप लेकर बैठे हैं, पार्टनर चाहते हैं कि आपकी तरफ आए, पार्टनर अपना कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपसे शेयरिंग करना चाहते हैं, आपका हाथ थामना चाहते हैं, आपके साथ में एक लाइफ आगे की तरफ बढ़ना चाहते हैं, ठीक है, आपकी तरफ आना है, पर ये पकड़ कर बैठे हैं कुछ चीजों को, पकड़ कर बैठे हैं कुछ बातों को, वो चीज दिखाई दे रही है। पार्टनर तो बर्बाद हो चुके हैं, ये क्लियर दिखाई दे रहा है कि दोबारा से चीजें सही करना पड़ेगी आपके पार्टनर को, नहीं तो पार्टनर जो है वो बर्बाद हो जाएंगे। सक्सेस तभी मिलेगी डियर जब ये पार्टनर जो है अपनी लाइफ को सही करेंगे, फिर ये लव के लिए कुछ सोच सकेंगे, प्यार के लिए कुछ सोच सकेंगे, लव रिलेशनशिप के लिए कुछ सोच सकेंगे, जब इनका माइंडसेट सही होगा। तो वो चीज दिखाई दे रही है। देखिए third party की ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि पार्टनर को डरा के रख रही है third party, है ना। पार्टनर को कुछ धमकी दे रही है third party, किसी तरह की बॉन्डिंग, किसी तरह का कुछ third party ने साइन कराया है जिसके चलते पार्टनर जो है डिसीजन नहीं ले पा रहे। मुझे छोड़ोगे तो बुरा हो जाएगा, third party बार बार एक ही शब्द कहकर आपके पार्टनर को जीने नहीं देती है। वो निकलना चाहते हैं पर निकल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि पार्टनर की मिस्टेक यहाँ पर दिखाई दे रही है। पार्टनर के मिस्टेक के कारण third party जो है वो जिंदगी में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो चुकी है। पार्टनर अट्रैक्ट थे, उसके पास गए, पार्टनर ने third party पर सब कुछ अपने हाथों से लुटाया है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर तो कसूरवार हैं ही डियर, पार्टनर ने खुद अपने हाथों से third party पर लुटाया है। पार्टनर खतरे में है डियर, पार्टनर की ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि पार्टनर जो है खतरे में है, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि ये third party उन्हें निकलने नहीं देगी। जब जब वो निकलने की कोशिश करते हैं ये third party उनकी एनर्जी को दबा देती है। मनी प्रॉब्लम डाउन एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। थका हुआ हारा हुआ फील कर रहे हैं अभी आपके पार्टनर। पार्टनर सारे झंझट को खत्म करना चाहते हैं। रोज रोज की वही झंझट, रोज रोज की परेशानी, इसको पार्टनर जो है वो खत्म करना चाह रहे हैं। third party को बहुत कुछ दिखाई पड़ रहा है कि third party को बहुत कुछ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि third party का कोई पूछने वाला नहीं है। third party की तो नैया डूबने वाली है डियर, क्योंकि पार्टनर को लग रहा है कि third party को अब बस किनारे कर देना चाहिए। ठीक है, पार्टनर को लग रहा है कि third party को अब बस किनारे कर देना चाहिए। देखिए third party की आ, ऐसा दिख रहा है कि बेइज्जती बहुत होने वाली है। third party को बहुत लोग ठुकराने वाले हैं, बहुत जगह से इसको कहीं ना कहीं नेगेटिविटी घेरने वाली है third party को। और तो और ये भी है कि इसकी कोई वैल्यू नहीं रही है समाज में। समाज इसकी वैल्यू नहीं करता, दुनिया इसको अच्छा नहीं कहती, फैमिली वाले इसको अच्छा नहीं कहते, किसी भी एंगल से ये third party अच्छी नहीं है और ये आपके पार्टनर की जिंदगी को, लाइफ को कंट्रोल करके बैठी हुई है। बहुत बुरा भला कहा इस third party ने आपके पार्टनर को, आपको वो चीज दिखाई दे रही है। लोगों ने भी बहुत बुरा कहा है। पार्टनर ने तो third party के हाथ पैर जोड़े, उनसे माफी मांगी, पर पार्टनर की कौन सुनता है, तो वो चीज दिखाई दे रही है। third party ने धुतकार दिया है आपके पार्टनर को, कहीं ना कहीं भगा दिया है, वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। third party जो है डियर, यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत बेइज्जती हुई है, बहुत ज्यादा, क्योंकि third party ने काम ही ऐसे किए हैं, कोई इसकी इज्जत नहीं करता। third party ने हर तरह से हर इंसान को बार बार परेशान किया है। आप यकीन मानिए कि third party जो है बहुत बुरी सिचुएशन में है डियर, पर फिर भी कहीं ना कहीं हार नहीं मानती है। आप ही के पार्टनर के पैसों पर ऐश करती है, आप ही के पार्टनर के पैसों को लेकर वो दूसरों से काम कराती है, दूसरों से ब्लैक मैजिक कराती है, दूसरों को आपके पार्टनर के खिलाफ भड़काती है और उनको कहीं ना कहीं आपके पार्टनर से दूर कर चुकी है। तो ये third party क्या चाहती है कि आपके पार्टनर जो है सब लोगों से दूर हो जाए, सारे लोग इस third party की बातें माने, third party को छोड़ दे आपके पार्टनर, ऐसा चाहती है ये third party. जबकि हालांकि दिख रहा है कि third party जो है आपके पार्टनर की कोई वैल्यू नहीं करती है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या कह रही है, समाज क्या कह रहा है, क्या कहेगा, बस आपके पार्टनर को फर्क पड़ता है कि दुनिया क्या कहेगी, समाज क्या कहेगा, मैंने ऐसा काम किया है। तो ये चीज आपके पार्टनर सोच रहे हैं, पर ये third party जो है वो बिल्कुल भी नहीं सोच रही है। बहुत बुरा भला कहा है इस third party ने पार्टनर को डियर, लोगों ने भी बहुत बुरा कहा है, ठीक है, किसको, third party को। पार्टनर ने तो third party के हाथ पैर जोड़े कि भाई मुझे छोड़ दे, मेरी जिंदगी से चली जा, कहीं और रह ले, पर ये third party जो है ना मानी नहीं। third party ने क्या किया, third party ने आपके पार्टनर का फायदा उठाया है। third party ने पार्टनर के सभी चीजों का फायदा उठाया है, वो चीज मुझे दिखाई दे रही है।
देखिए third party जो है आपके पार्टनर को छोड़ने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है। पार्टनर ने तो third party को इतनी बुरी तरह से धुतकारा है, इतनी बुरी तरह से कि मेरी जिंदगी से चली जा, मेरी जिंदगी से निकल जा, बोल चुके हैं। पर ये third party बहुत जलील है, बहुत ज्यादा ऐसी है कि बहुत ही गंदी किस्म की third party है। और मुझे तो तेरे साथ ही रहना है, चाहे तू मुझे भगा, चाहे तू मुझे छोड़ दे, मुझे कोई मतलब नहीं है। तू third party ने एक बॉन्डिंग करा के रखी है आपके पार्टनर से, कहीं ना कहीं किसी तरह का पैसा दिया है या बॉन्ड भरवाया है, कुछ तो करा है, कहीं ना कहीं वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। third party पार्टनर से कह रही है कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती हूँ, तेरे अलावा मेरा है ही कौन, मेरे खर्चे मेरी चीजें कौन करेगा मेरा, है ना। यहाँ पर ये चीजें दिखाई दे रही है। आस आसानी से जाने वाली नहीं है ये third party. third party बहुत बुरी तरह से पीछे पड़ चुकी है पार्टनर के हाथ धोके, और डियर पार्टनर को बोल चुकी है third party की मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हारे साथ ही रहने वाली हूँ, जो मर्जी चाहे कर लो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती। तो third party अड़ के बैठी हुई है, मेरे को छोड़कर नहीं जाएगा तू, मेरे साथ ही रहना है। इस तरह से third party ने बहुत कुछ बोला है आपके पार्टनर को। पार्टनर के साथ में third party का बहुत ज्यादा सिचुएशन जो है खराब चल रहा है, क्योंकि पार्टनर और third party का जो रिश्ता है उसमें फाइट दिख रही है। आप देख पा रहे हैं कि पार्टनर और third party का रिश्ता पूरी तरह से खराब हुआ है, डंडे बाज रहे हैं, third party पार्टनर पे डंडे बरसा रही है, पार्टनर third party पे डंडे बरसा रहे हैं, दोनों ही एक दूसरे से लड़ रहे हैं, दोनों ही एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं, दोनों के बीच में पिस रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के दिल के जज्बात है ना, तो वो चीजें दिखाई दे रही है। third party और पार्टनर जो है बहुत ज्यादा लड़ रहे हैं। अब आपके पार्टनर को समझ आ रहा है कि पार्टनर ने इस third party को लाकर क्या गलती करी है, कैसे उन्होंने अपनी पैरों पे कुल्हाड़ी मारी है। पार्टनर फिर भी उस third party के साथ बैठे हुए हैं, क्योंकि third party बात बात पे डराती है पार्टनर को। third party जो है डिप्रेशन में लाके रखी है, पार्टनर को फंसा के रखी है, पार्टनर को डिसीजन नहीं लेने देती है, पार्टनर को कंट्रोल करके रखी है third party. third party चिपकू है, बहुत ज्यादा चिपक जाती है, अग्रेसिव है बहुत ज्यादा, मुझे वो भी दिखाई दे रहा है। ये third party पार्टनर को अपना कुत्ता बनाकर रखी हुई है, एक डॉग होता है ना वैसा इसने मान के रखा है कि जैसा आपके पार्टनर को ये नचाएगी वैसा आपका पार्टनर नाच लेगा, है ना। जब जब इस third party ने भगाना है भगा लिया, जब जब आपके पार्टनर को बुलाना है बुला लिया, जब आपके पार्टनर से काम लेना है काम ले लिया, ऐसी एनर्जी में रही है third party. वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। और डियर ये third party आपके पार्टनर को हंड्रेड परसेंट निचोड़ चुकी है। हंड्रेड परसेंट इस third party ने आपके पार्टनर की लाइफ को कहीं ना कहीं खराब करके रखा है। third party ने आपके पार्टनर की जिंदगी को, third party ने आपके पार्टनर को ऐसा करके रखा है कि ये पार्टनर अगर आपकी तरफ आना भी चाहे तो डियर ये third party ड्रामे करने लगती है। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि third party जो है आपके पार्टनर को आपकी तरफ नहीं बढ़ने देती है। आपकी तरफ आपके पार्टनर जब भी बढ़ते हैं तो ये third party जो है किसी न किसी तरह का बहाना बना देती है, किसी न किसी तरह की सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर देती है कि आपके पार्टनर नहीं जा पाए। फाइट तो होगी डियर, फाइट तो होती हुई दिख रही है। छोड़ेंगे ये पार्टनर, कहीं ना कहीं ये चीजें निकल के आई है कि छोड़ना ही पड़ेगा और third party को हारना ही पड़ेगा। ये third party को कहीं ना कहीं निकलना ही पड़ेगा, वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। देखिए मजे तो third party ने लिए हैं पार्टनर के साथ में, अब third party की बारी है, उसे बर्बाद होना ही पड़ेगा। ठीक है, आप दोनों को यूनियन जो है वो मुझे होता हुआ दिख रहा है, सक्सेस आप दोनों को मिलने वाली है, वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। डियर यहाँ चीजें आपके हक में होगी, आप जीतोगे, पार्टनर को आना ही होगा, ये चीजें यहाँ पर निकल के आई है। बात करी जाए कि आपको लेकर पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, आपको लेकर पार्टनर जो है बहुत ज्यादा इमोशनली फील कर रहे हैं, आपका हाथ थामना चाहते हैं, आपके साथ में रिलेशन को सही करना चाहते हैं, आप ही हैं जो उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हो। तो यहाँ पर आपको लेकर थोड़े से चिंतित भी हैं, नाराज भी हैं आपके पार्टनर, वो चीज दिखाई दे रही है। आप दोनों का रियूनियन तो होना ही होना है। ओके, देखिए यहाँ पर चीजें बहुत जल्दी होंगी, एक मिरेकल, एक ऐसे सिचुएशन क्रिएट होने वाली है जिसके बेस पर आपके पार्टनर जो है इस third party के चंगुल से निकल जाएंगे। क्योंकि third party को भी पता चल चुका है कि आप अपने पार्टनर को निकालना चाहते हो, आप अपने पार्टनर को ले जाना चाहते हो और third party और पार्टनर के बीच में टावर मोमेंट लाना चाहते हो। तो यहाँ पर वो टावर मोमेंट दिखाई दे रहा है। third party जो है फाइट कर रही है, third party को लग रहा है कि पार्टनर जो है किसी ना किसी तरह से उसका साथ देंगे या नहीं देंगे, पर यहाँ पर पार्टनर का तो मन बिल्कुल नहीं है इस third party का साथ देने का। पार्टनर तो बल्कि भाग रहे हैं इस third party से। देखिए बहुत कुछ छुपाया है third party ने पार्टनर से। पार्टनर जो है third party को ऐसा समझते थे कि ये सब चीजों को सही कर लेगी, हैंडल कर लेगी, पर चीजें तो बिल्कुल बहुत ही गलत हो चुकी है। third party और आपके पार्टनर का रिश्ता और उनके बीच में जो चीजें चल रही हैं वो बिल्कुल भी सही नहीं है। अभी आपके पार्टनर इस third party के बारे में जो है उनकी थिंकिंग वो बहुत ही अलग है, बहुत बहुत अलग है डियर। तो यहाँ पर चीजें जो है खराब तो हुई है, चीजों को सही भी करना पड़ेगा। और डियर पार्टनर को उल्लू जो बना रही है third party, पार्टनर को कहीं ना कहीं अपनी तरफ खींचने के लिए जो चीजें कर रही है ये third party, वो चीज यहाँ पर ये दिखा रही है कि पार्टनर जो है third party के साथ में अटैच हैं। पार्टनर और third party के बीच में बहुत ज़्यादा चीज़ें खराब दिखाई दे रही है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें दिखाई दे रही हैं। डियर, ये है third party daily update. अगर आपको लगता है कि third party daily update से कुछ आपको गाइडेंस मिला है, कुछ अच्छी चीज़ें मिली है, तो डियर यहाँ पर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अपने नेम का फर्स्ट मैसेज आप भेज दीजिएगा। और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू.